सो हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, प्रश्न आपके सामने ये रही दोस्तों कि हमें वन एवं वन्य जीवों से संरक्षण क्यों करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हमें वन्य एवं vany jion Ko sanrakshan क्यों करना चाहिए। कहने का मतलब है दोस्तों, वन्य यानी दोस्तों जंगल, जंगल समझ रहे हैं जी हाँ दोस्तों, बाग बगीचा, ठीक है। तो हमें वन्य एवं वन्य जीव, वन्य जीव यानी समझ पेड़, जंगलों में रहने वाले जीवों का संरक्षण, संरक्षण का मतलब सुरक्षा क्यों करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सवाल आपके सामने है कि वनों एवं वनों में रहने वाले जीवों का सुरक्षा क्यों करना चाहिए। आपको पता है? अगर आपको पता होगा तो दोस्तों पहले से कमेंट में बता दीजिए, और दोस्तों नहीं पता है तो हम आपको बता रहे हैं, और आप साथ ही साथ लिखने का प्रयास कीजिएगा और देखने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस शानदार लेक्चर को देख लेते हैं, पहला में क्या है। तो देखिए हम लिखा है, हमें वनों का संरक्षण करना चाहिए क्योंकि, क्योंकि दोस्तों पहला में है वन वर्षा में सहाय, सहाय, सहायक हैं। वन जो है ना दोस्तों, वन यानी पेड़ पौधे जो है ना वो आपको वर्षा में सहायता करते हैं। वर्षा में क्या करते हैं? सहायता करते हैं। कैसे करते हैं? तो दोस्तों क्या होता है ना कि जब हमारा जो पेड़ पौधे पर, पर का जो जल होता है वो आसमान में जाता है और आसमान से भूमि पर आता है और भूमि से फिर आसमान में, इसी तरह से होते रहता है। वो पेड़ पौधे के कारण होता है और समुद्र के कारण होता है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए तथा जलवायु, जलवायु यानी समझिए, जलवायु कहने का मतलब सर है मौसम समझिए एग्जाम्पल के लिए। तो दोस्तों जलवायु यानी मौसम का अनुरक्षण करते हैं, यानी बाद में सुरक्षा करते हैं। जो पेड़ पौधे होते हैं ना, जो जंगलों में वन होते हैं, वे वर्षा में सहायता होते हैं और क्या करते हैं, जलवायु का अनुरक्षण करते हैं, यानी सुरक्षा करते हैं। ये पॉइंट्स आया, ये पॉइंट्स आया तो स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे देखते हैं कि अगला पॉइंट क्या है। <clears throat> तो फ्रेंड्स अगला पॉइंट है वन मृदा, मृदा यानी मिट्टी तथा वातावरण की रक्षा करते हैं। तो फ्रेंड्स वन जो है यानी जंगल जो है, मिट्टी और वातावरण, दोस्तों आप जहाँ है ना वे सब आपको वातावरण है। तो आपके वातावरण, जैसे हम लोग ऑक्सीजन कहाँ से लेते हैं, वातावरण से लेते हैं। तो दोस्तों वही वन जो है ना, मृदा यानी मिट्टी तथा वातावरण को रक्षा करते हैं तथा गैसीय संतुलन को स्थापित करते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये गैसीय संतुलन को स्थापित करते रहते हैं। क्यों दोस्तों? क्या होता है कि हमारा वायुमंडल है ना, उसमें गैसों की मात्रा बढ़ रही है। और क्यों बढ़ रही है दोस्तों? तो पेड़ पौधे काटने की वजह से बढ़ रही है दोस्तों। तो इसलिए पेड़ पौधों को रहने से मिट्टी जो है ना, मिट्टी और वातावरण की रक्षा होती है और गैसीय संतुलन जो है मतलब बढ़ता नहीं है, उतना ही रहता है, बराबर रहता है। समझे दोस्तों? ये पॉइंट्स आया, पॉइंट्स आया तो लिखिए और देखिए आगे क्या आता है।
आगे है दोस्तों, वन महत्वपूर्ण आर्थिक संसाधन है। जी हाँ दोस्तों, वन जो है बहुत महत्वपूर्ण संसाधन है। क्यों दोस्तों? क्योंकि बहुत लोग गरीब हैं और बहुत लोग अमीर हैं। तो दोस्तों गरीब लोगों के लिए तो जंगल तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि लोग लकड़ी काट के लाते हैं और उससे मतलब खाना पकाते हैं, उसी से खाते हैं और वे अपना बहुत चीज़ मतलब उससे करते हैं। जंगल से बहुत चीज़ खाना पीना सब लाते ही लाते हैं। तो मतलब वन जो है ना महत्वपूर्ण आर्थिक संसाधन है। ठीक है दोस्तों, ये वन्य प्राणियों के लिए शरण स्थल होता है। जी हाँ दोस्तों, ये वन्य प्राणियों के लिए सबसे अच्छा और सुरक्षित जगह होता है। क्या जंगल जो होता है ना, आपको वन जो होता है सबसे अच्छा होता है। तो आपको तो इतना पता हो गया कि मतलब वन जो होता है वो सब क्या होता है। अब देखिए सवाल हमको क्या पूछ रहा था, सवाल हमको पूछ रहा था कि हमें हमें वनों एवं वन्य जीवों को सुरक्षा क्यों करनी चाहिए। तो आपको पता हो गया कि वनों एवं वन्य जीव यानी जंगलों में रहने वाले जीवों को सुरक्षा करनी चाहिए, इसलिए क्योंकि हमारा जो वातावरण है अच्छा रहे। और दोस्तों पेड़ पौधों को अगर हम काटेंगे दोस्तों तो क्या होता है कि हमारा वातावरण प्रदूषण हो, प्रदूषित होता है। तो इसलिए हमें वनों एवं वनों में रहने वाले यानी जीवों को, तो जैसे जंगल में रहने वाले जीव कौन कौन है, शेर है, हाथी है, ये सब होते हैं। तो हम लोग जंगल में थोड़ी ना रहते हैं, हम लोग कभी काल चले जाते हैं घूरने की वजह से। तो दोस्तों यही था सवाल का अर्थ। अगर इस वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं साइंस और मैथ से रिलेटेड वीडियो को सही समय पर लाता रहता हूँ। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त हुआ।